है। ये संपत्ति बचाना, संपत्ति बनाना, केवल यही सत्ता का इनका मतलब है। सत्ता में आते हैं तो फिर से वही काम करते हैं। इसलिए जनता का विश्वास और भरोसा इनके ऊपर न हो रहा है और न आगे होगा। 2020 में भी ये मुख्यमंत्री का सपना देख रहे थे, रिजल्ट आया, इनका सपना चकनाचूर हो गया। 2024 लोकसभा में बड़ी-बड़ी बातें कर करके और मोदी सरकार के खिलाफ जिस प्रकार से इन्होंने लोगों को तरह-तरह का प्रलोभन दिया, तरह-तरह की बातें की, उस बात का कोई विश्वास इनके ऊपर नहीं किया। और
नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको याद होगा कि लोकसभा इलेक्शन 2024 से पहले जन विश्वास महारैली तेजस्वी यादव ने निकाली थी, काफी हद तक भीड़ भी उन्होंने जुटाई थी। अभी की बात करें तो अब 15 अगस्त के बाद फिर से तेजस्वी यादव बिहार के जिलों में यात्रा करने निकल रहे हैं। वहीं पर आपको बता देते हैं कि जिस तरीके से तेजस्वी यादव ने कहा है कि हमें वनवास नहीं भेजा है नीतीश कुमार ने, हमें जनता के बीच भेजा है और वो जनता के बीच जाना विधानसभा इलेक्शन में पता चलेगा। हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रेम रंजन पटेल, जो कि बीजेपी के ही प्रदेश प्रवक्ता हैं। क्या कहिएगा, तेजस्वी यादव 15 अगस्त के बाद यात्रा पर निकलेंगे बिहार के विभिन्न जिलों में, डर लग रहा है कि विधानसभा चुनाव में कुछ उलटफेर हो जाएगा?
कोई फायदा नहीं है, कुछ भी कर लें। अभी तो लोकसभा चुनाव में बड़ी-बड़ी सभाएं कर रहे थे, बहुत सभा किए, अकेले 200 से ज्यादा सभा, उसका कोई लाभ नहीं मिला, कोई फायदा नहीं हुआ। जनता का विश्वास उनके ऊपर है ही नहीं। वो लाख जो है से दावे प्रतिदावे कर ले, लाख लोगों को समझा ले, लेकिन लोगों को समझ नहीं आता है। समझ यही आता है कि 90 से 2005 तक उनके माता-पिता का शासन था और उस समय बिहार की क्या स्थिति थी, लोग डर डर कर करके रहते थे, लोग कांपते थे, भयभीत रहते थे, कोई सुरक्षित नहीं था और पलायन हो रहा था। यहाँ के बच्चे, यहाँ के बिजनेसमैन, यहाँ के पढ़ने वाले छात्र, नौजवान, नौकरी करने वाले, महिलाएं, सब जो है से असुरक्षित, सब अपने अपने दर दर की ठोकरें खा रहे थे। जिसको जहां हो रहा था लोग पनाह ले रहे थे और यहां रहना पसंद नहीं करते थे। अपराधियों का बोलबाला, उन अपराधियों का संरक्षण करता आरजेडी, यानी उनके माता पिता का शासनकाल। और तेजस्वी यादव का जब समय आया, उस समय लालू जी रेल मंत्री थे और लालू जी के रेल मंत्री रहते हुए लैंड फॉर जॉब, रेलवे में नौकरी देने के नाम पर लोगों से जमीन लिया गया, मकान लिया गया, पैसा लिया गया, और वो सब तेजस्वी के नाम से। तेजस्वी को इतनी संपत्ति, जो 56 संपत्तियों के मालिक कहां से आ गए, इतने करोड़ों करोड़ के मालिक कहां से बन बैठे, बिना कोई रोजगार, बिना नौकरी, बिना व्यापार कुछ किए हुए। तो जनता जानना चाहती है, पूछ रही है कि आप जरा बताइए, उसका हिसाब दीजिए। ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स आपके संपत्तियों को जब्त किया है और आप उसका कोई जवाब नहीं दे रहे हैं। नीतीश कुमार जी ने कहा कि जब हमारे साथ आए थे तो मुझे लगा कि इनकी आदतों में सुधार हो गई होगी, अब कम से कम इतने थपेड़ों के बाद थक कर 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 करके अब कम से कम पैसे के पीछे नहीं भागेंगे। लेकिन इनकी आदत सुधरने वाली नहीं है। ये संपत्ति बचाना, संपत्ति बनाना, केवल यही सत्ता का इनका मतलब है। सत्ता में आते हैं तो फिर से वही काम करते हैं। इसलिए जनता का विश्वास और भरोसा इनके ऊपर न हो रहा है और न आगे होगा। 2020 में भी ये मुख्यमंत्री का सपना देख रहे थे, रिजल्ट आया, इनका सपना चकनाचूर हो गया। 2024 लोकसभा में बड़ी-बड़ी बातें कर करके और मोदी सरकार के खिलाफ जिस प्रकार से इन्होंने लोगों को तरह-तरह का प्रलोभन दिया, तरह-तरह की बातें की, उस बात का कोई विश्वास इनके ऊपर नहीं किया और इनको धत्ता बता दिया। तो आगे भी यात्रा करेंगे तो कोई इनके बातों पर विश्वास नहीं करेगा, इनको देखने जाएगा। यही व्यक्ति तेजस्वी यादव है जिसने बिना नौकरी, व्यापार, रोजगार किए और इसने करोड़ों करोड़ संपत्ति का मालिक बन बैठा। कुछ टिप्स हम लोगों को भी दे कि हम करोड़पति कैसे बने, इसके लिए लोग जाते हैं समझने, बुझने और देखने, लेकिन वोट में वो तब्दील न हुआ है न आगे होगा।
लेकिन प्रेम रंजन जी, आप हमेशा आपके तरफ से, बीजेपी के तरफ से आरोप लगता रहता है कि 90 से 5 का दशक, चलिए मानते हैं 90 से 5 का दशक बिहार के लोग नहीं भूल पाएंगे कभी, लेकिन 90 से 5 तो उनके पिताजी और माताजी का था ना, तेजस्वी तो उनके पुत्र हैं, तो क्या पुत्र को आप तुलना कर दीजिएगा माता पिता से? हो सकता है कि उनका व्यवहार, उनकी मेंटेलिटी सब कुछ अलग हो, वो कुछ युवाओं के लिए सोच रखे हो।
बापे पूत पर आपत घोड़ा, कुछ नहीं तब थोड़म थोड़ा, वही स्थिति तो इनकी है। अपराधियों का, भ्रष्टाचारियों का, जो गलत काम करते हैं उन्हीं लोगों का संरक्षण देना और उन्हीं लोगों का सहारा लेना, ये भी वही काम कर रहे हैं। जो राबड़ी और लालू यादव ने जो रास्ता दिखाया है उसी नक्शे कदम पर चल रहे हैं, उससे कोई इतर नहीं है। ये जरा बता दीजिए, ये जरा कहते ना कि इनके नाम से जब संपत्ति बन रहा था, जमीन की रजिस्ट्री हो रही थी, जमीन इनके खाते में पैसे जा रहे थे, तो इनको बोलना चाहिए था कि हमारी आवश्यकता नहीं है, हम न कुछ किए हैं और इस गलत काम में हम शरीक नहीं होंगे। लेकिन आज तक उन्होंने इस बात को नहीं जिक्र किया, उन्होंने नहीं कहा कि हम संपत्ति जो है से कौन दिया, किस लिए दिया और क्यों दिया, उसका खुलासा नहीं किए इसकी जो है से। तो इसलिए जो है से ये पूरी तरह से अपने पिता के ऊपर, अपने माता के ऊपर, अपने पूरे परिवार के ऊपर गए हैं। वही काम आज भी ये कर रहे हैं जो 90 से 2005 तक राजद शासन काल में इनके परिवार के द्वारा किया गया।
अच्छा, पेपर लीक का जो मामला है, डिप्टी सीएम लगातार निशाना साध रहे हैं तेजस्वी यादव पर साक्ष्य और तथ्य के साथ, लेकिन तेजस्वी यादव अभी भी यही कहते नजर आ रहे हैं कि हमें डर नहीं है, आपको जो करना है करिए, क्योंकि हम गलत नहीं है, हम हर एक प्रश्न का उत्तर देने के लिए तैयार हैं अभी भी।
जांच हो रही है ना, एसआईटी जांच कर रही है, ईओई, और वो जांच कर कर करके अंतिम नतीजे पर पहुंचेगी। लगभग दर्जन भर लोग पकड़े गए हैं और उसमें जो पूरी तरह से सबसे मास्टरमाइंड था, जिस मास्टरमाइंड को ठहराने के लिए तेजस्वी यादव के पीए ने फोन करके एनएचआई के ये डाक बंगले में ठहराने का काम किया, गेस्ट हाउस में, और वही लोगों को बुला बुला कर करके रात भर लोगों को प्रश्न पत्रों को रटाया गया और वही प्रश्न पत्र आए हैं। तो इनका जो है से यही कारनामा है। अब सत्ता में नहीं है तो यही सब करेंगे, सरकार को बदनाम करने के लिए, गलत तरीका से अपनाने के लिए और बिहार के नौजवानों, छात्रों को, बेरोजगारों के भविष्य को चौपट करने का काम ये आज तक यही करते रहे हैं। जब भी जो है से शासन में रहे तो, सत्ता में रहे तो, और उससे बाहर रहे तो, ये सारे जो है से सामने आ गए। वो सब जांच में कौन इसका मास्टरमाइंड है, कौन पर्दे के पीछे से इन सब कारनामों को अंजाम दे रहा है, उन सबको पक-, पकड़े जाएंगे और सब पर कार्रवाई होगा, कोई बचने वाला नहीं है।
देख सकते हैं प्रेम रंजन पटेल जी हमारे साथ जुड़े हुए थे, बीजेपी के ही प्रदेश प्रवक्ता। खासा में इनसे बातचीत की कि 15 अगस्त के बाद तेजस्वी यादव जो बिहार के तमाम जिलों की यात्रा पर निकलेंगे, जाहिर सी बात है कि विधानसभा चुनाव के लिए वो ऐसा कर रहे हैं, लेकिन उसी बीच जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा और राज्यसभा सांसद संजय झा का भी बयान आता है कि 90 से 5 का बिहार कोई कैसे भूल सकता है। आप लगातार जाइए, रैली करिए, यात्रा करिए, लेकिन कोई फायदा होने वाला नहीं है। वही बात प्रेम रंजन पटेल जी ने भी कही कि आप 90 से 5 का जो समय है वो कोई भूल नहीं सकता है। आपको लोग अगर गद्दी पर बिठाएंगे तो एक बार याद कर लें कि लालू और राबड़ी के सरकार में आखिर हुआ क्या था। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी इस और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे, देखते रहें news24। मैं नंदन अपने सहयोगी अंकित के साथ, धन्यवाद।